खुश नहीं हूँ। मैं तो चाहूंगा कि एक सौ दस परसेंट पाकिस्तान के अंदर ही championstrophy हो। अब भाई होस्टिंग राइट है हमारे पास, जब वर्ल्ड कप खेलने हम चले गए तो फिर इंडिया को भी यहाँ खेलने आना चाहिए। हर मुल्क तो आ चुका हुआ है, अब तो कोई वजह बनती भी नहीं है और आईसीसी को इसमें इन्वॉल्व होना पड़ेगा।
हम उन्हें
पावर्स है भाई, सीधी बात है। अब सबसे ज्यादा क्या चल रहा है दुनिया में, क्या चलता है, जिसके पास पैसा है, जो स्ट्रॉन्ग है, उसकी मानी जाती है। बीसीसीआई के पास पावर्स है, आईसीसी पावे आईसीसी है, लेकिन आईसीसी नाम का ही आईसीसी है। बीसीसीआई इस वक्त ये मानना पड़ेगा और ये सच है कि पूरी दुनिया का सबसे जो पावरफुल क्रिकेट बोर्ड है वो बीसीसीआई है, और आईसीसी उसके आगे झुकता है
और बीसीबी कुछ भी नहीं कर सकता।
खेलने पाकिस्तान वर्ल्ड कप खेलने इंडिया जाए ना जाए, कुछ भी करे, इन्होंने जाना है, लेकिन championstrophy पाकिस्तान में नहीं होगी, किसी भी सूरत में नहीं होगी। अब भाई देख लो, कट्टी कट्टा खुल गया।
ये तो फिर खुली बदमाशी हुई, ये तो फिर कोई बात ही नहीं हुई कि भाई अब आईसीसी को कह दिया कि नहीं यहाँ नहीं अमारात में कर लो, तो कहेंगे वहां कर लो। फिर एक काम करें, championstrophy वैसे इंडिया भेज दें, हम लोग आपस में खेल लेते हैं।
कि भारतीय टीम पाकिस्तान आकर खेलेगी या सिर्फ भारत की वजह से आप हमारा कप है वो यूएई में जो है वो
नहीं जी, यूएई में नहीं जा रहे हैं सर। आपको क्या हो गया, आप जरा हिम्मत तो पकड़े ना, इतने नेगेटिव क्यों है आप? भारत की वजह से हर चीज नहीं होती है भाई साहब, कुछ हम भी हैं।
आइए ये न्यूज़ तो मुझे तो बड़ा गुस्सा आ रहा है, आप यकीन करें मैं बड़ा तपा हूँ इस वक्त, और गुस्से वाली बात भी है यार। ये हमने देखी
पीसीबी के पास कोई रास्ता नहीं बचा हुआ है। अब इंडियन मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है भाई, और बहुत सारे न्यूज़ पेपर्स ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि बीसीसीआई ने ये फैसला कर लिया है और आईसीसी को भी ये बता दिया है कि हमारी टीम पाकिस्तान में नहीं जाएगी।
नमस्कार दोस्तों, हिंदुस्तान में जाने के एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, पाकिस्तान से चैंपियन ट्रॉफी दो हज़ार पच्चीस की मेज़बानी छीन ली गई है और अब championstrophy दो हज़ार पच्चीस की दुबई में खेली जाएगी, क्योंकि भारतीय टीम ने पाकिस्तान में जाने से इनकार कर दिया है। और तो और अब पाकिस्तान भी दुबई में ही अपने चैंपियन ट्रॉफी के मैचेस खेलेगा, जिसे देखकर पाकिस्तानी मीडिया का भी रो रो कर बुरा हाल हो चुका है। पाकिस्तानी मीडिया रोते रोते बोल रही है कि कि ये सब बीसीसीआई की साजिश है। बीसीसीआई तो अपने पैसों के दम पर किसी को भी खरीद सकती है। और तो और अब हमसे हमारी चैंपियन ट्रॉफी भी खरीद ली। तो वर्ल्ड कप खेलने के लिए भारत में चल गए थे, लेकिन भारतीय टीम पाकिस्तान में नहीं आ रही है। ऐसा क्यों होता है हमारे साथ, जिसे देखकर भी आपको बहुत ही ज़्यादा मजा आने वाला है कि किस तरीके से पाकिस्तानी मीडिया भी चैंपियन ट्रॉफी छीन जाने के बाद पाकिस्तानी मीडिया का भी रो रो कर बुरा हाल हो चुका है। तो फिर यार चलिए फटाफट से शुरू करते हैं वीडियो। तो आप वीडियो को पूरा जरूर से देखेगा, वीडियो देखने में आपको बहुत ही ज़्यादा मजा आने वाला है। तो फिर यार चलिए फटाफट से शुरू करते हैं वीडियो।
नसीम भाई, दो हज़ार पच्चीस में
ये चैंपियन ट्रॉफी पाकिस्तान में इंडियन मीडिया अभी से शुरू हो गया है कि नहीं जी हम नहीं भेजेंगे, इसको मुंतकिल करो। प्रॉब्लम क्या है, हमने भी तो अपनी टीम भेज दी, क्या इन्हें प्रॉब्लम क्या है, इधर आएंगे तो क्या हो जाएगा, कोई बीमारी फैली हुई खसरा हो जाएगा, क्या हो जाएगा
पता नहीं। आ, इंडिया के अभी से मीडिया को आ, ये बात करने की ज़रूरत थी या नहीं थी। अभी दो हज़ार पच्चीस championstrophy तो बहुत दूर है, आप अभी से शोशा छोड़ना आप शुरू हो गए कि बीसीसीआई और भारतीय हुकूमत championstrophy में इंडिया की टीम को नहीं भेजा जाए, और वो अब वेन्यू भी बताना शुरू हो गए कि आप championstrophy को इमारात में या championstrophy को श्रीलंका में या बांग्लादेश में मुंतकिल कर दें। वो आईसीसी को सजेशन भी दे रहे हैं। आईसीसी तो खैर वैसे भी क्या करेंगे यहाँ पर, अगर दो हज़ार पच्चीस से पहले इंडिया पाकिस्तान ताल्लुकात पे डिपेंड करता है।
मान लेगी मान लेगी
मैं आपको अभी कह रहा हूँ ये बहुत ही मुश्किल होगा कि इंडियन टीम अगर यही हालात रहते हैं तो वो पाकिस्तान का विजिट करेगी। ऐसे में हमने अपने चार मैच करा लिए, ये बहुत बड़ी जीत थी मैं आपको बताऊं, वरना तो शायद वो भी नहीं होते। जयशाह साहब तो लग गए थे कि पूरा एशिया का भी आप श्रीलंका में दे दें।
तो फिर नसीब है, ये तो फिर खुली बदमाशी हुई, ये तो फिर कोई बात ही नहीं हुई कि भाई अब आईसीसी को कह दिया कि नहीं यहाँ नहीं अमरात में कर लो, तो कहेंगे वहां कर लो। फिर एक काम करें, championstrophy वैसे इंडिया भेज दें, हम लोग आपस में खेल लेते हैं।
देख लें आप, हर चीज़ देख लें आप, आपको ऐसा लगता है कि बीसीसीआई इस वक्त बहुत बड़ी अथॉरिटी है आईसीसी के लिए भी। और फिर सबसे बड़ी चीज़ भी वो आईसीसी तो ये कह के दामन चुरा लेती है भाई ये तो आपकी हुकूमतों का मामला है। ये मैं अभी से डाउट है कि इंडियन टीम अगर यही हालात रहे, इसी तरीके से सोच रही आप नरेंद्र मोदी साहब की हुकूमत की और आप जो इस वक्त का रवैया है, तो तो मुझे नहीं लगता कि दो हज़ार पच्चीस में पाकिस्तान प्रॉपर मेज़बानी कर पाएगा।
नसीम भाई इसमें इसमें हमारी अपनी कितनी गलती है? इसमें गलती हम देख लें, हमारे चेयरमैन जो हैं वो चेंज होते रहते हैं, हमारा अपना एक मौक़िफ़ नहीं होता, हमारा स्टैंड नहीं होता, हम फ़ौरन सरेंडर कर देते हैं, हमारी भी तो गलती है ना फिर नसीम भाई।
देखिए एशिया, अब आप देखिए ना, ज़का अशरफ साहब पाकिस्तान इंडिया का मैच देखने के लिए गए। ज़का अशरफ साहब pakistan cricket बोर्ड की मैनेजमेंट कमेटी के सरबराह हैं। इस वक्त pakistan cricket बोर्ड की जो सबसे बड़ी सीट है उस पर वो बैठे हुए। एक मरतबा आईसीसी के कैमरे ने नहीं दिखाया उन्हें, international cricket काउंसिल के कैमरे ने भी नहीं दिखाया।
हाँ,
मकसद ये कि हमें लोग बहुत आसान लेना शुरू हो जाते हैं, फिर उसके बाद आप हमारी अपनी कोई आ, कौन जाके बात करेगा international cricket काउंसिल से या कौन लॉबिंग करेगा। देखिए लॉबिंग का भी टाइम अब खत्म हो गया। जितना पैसे का रेल फेल अब आ चुका है और जितना बड़ा पैसा इंडिया international cricket की मार्केट में फेंक रहा है, उसके बाद आप कितनी भी लॉबिंग कर लें, ऑस्ट्रेलिया से कोई भी लॉबिंग कर लें, एंड ऑफ the day वो कहेगा जी इंडिया अगर तीन मैच मेरे मुल्क में आके खेल ले तो मैं मुझे तो पता नहीं कितने पैसों का फायदा हो जाएगा, वो ऑस्ट्रेलिया पाकिस्तान के आने से तो नहीं हो रहा।
यानी कि आईसीसी की हम कहेंगे कि नहीं चलेगी और वही अब ताल्लुकात के ऊपर बात आ जाएगी, लेकिन एक बड़ी गलत बात है और इंडियन मीडिया को उतना बुग़्ज़ नहीं दिखाना चाहिए भाई, कुछ अच्छे जस्टर भी दो, आप आप लोग भी आओ कभी खेलो हमारे साथ, फिर हम उस पर बात।
मैंने आपको एक बात बोली थी आज से तकरीबन कोई चार पांच छह महीने पहले, आप इतना कर लो, मैंने वो बात बोली थी। अगर मेरे चैनल पे कोई वो वीडियो किसी ने वो देखी थी, अगर नहीं देखी तो जाकर भी देख लो यार। championstrophy की बात हो रही थी, मैंने बोला था कि कुछ भी कर लो, कुछ भी कर लो, championstrophy दो हज़ार पच्चीस की पाकिस्तान में नहीं होगी। लोगों ने मुझे बोला होगी, इंडिया जाएगा, पा, Pakistan team India world cup खेलने जाएगी तो जरूर होगी, ये होगा वो होगा। मैंने बोला था कि पाकिस्तान एशिया कप खेलने, पाकिस्तान वर्ल्ड कप खेलने इंडिया जाए ना जाए, कुछ भी करे, इन्होंने जाना है, लेकिन championstrophy पाकिस्तान में नहीं होगी, किसी भी सूरत में नहीं होगी। अब आज देख लो, कट्टी कट्टा खुल गया भाई। जो बात करता हूं मैं वो बात ठीक होती है। अब बात हुई क्या थी, मैं थोड़ा सा आपको पीछे ले जाता हूं। आज से कुछ महीने पहले ये बात हुई थी कि एशिया कप पाकिस्तान में होना है, फिर एशिया कप का हाइब्रिड मॉडल रखा गया कि इंडिया के मैचेस जो होंगे श्रीलंका के श्रीलंका में होंगे, सुपर फोर श्रीलंका में होंगे, और फिर जो है बाकी कुछ टूर्नामेंट पाकिस्तान में करवाया जाएगा। ये बात हुई थी। उसके बाद फिर बात हुई थी कि जो है वो वर्ल्ड कप, फिर पीसीबी ने बोला कि हम वर्ल्ड कप खेलने इंडिया नहीं जाएंगे क्योंकि इंडिया ने एशिया कप खेलने पाकिस्तान नहीं आया। इसके ऊपर बड़ी ज़्यादा लड़ाइयाँ शड़ाइयाँ हुई।
इसके ऊपर बड़ी ज़्यादा बातचीत हुई और एक दूसरे को गाली गलोच और मीडिया ने एक दूसरे को बुरा भला बोला। फिर जब वो मामला तय पाए और एक मीटिंग करवाई गई, जिस मीटिंग में आईसीसी के कुछ पैनल्स के बंदे थे और पीसीबी और बीसीसीआई को बुला के मामला रफा दफा करवाया गया और पीसीबी मान गया जी हम वर्ल्ड कप खेलने इंडिया जाएंगे। पाकिस्तान टीम इंडिया गई वर्ल्ड कप खेलने, कुत्तों की तरह जलील हुई, वो एक अलग बात है, घंटा बजवाया इन्होंने अपना और सारे इनके तकरीबन इन्होंने सब टीमों ने पाकिस्तान का घंटा बजाया, बजवा गए ये लोग वापस आ गए। अब उम्मीद इन्होंने ये कर ली हुई थी कि दो हज़ार पच्चीस की championstrophy पाकिस्तान में करवाई जाएगी और टीम इंडिया पाकिस्तान में खेलने आएगी। मैंने बोला था कि दो हज़ार पच्चीस की championstrophy पाकिस्तान में नहीं करवाई जाएगी।
बात करें तो क्रिकेट की सबसे बड़ी बात है ये championstrophy की। championstrophy twenty twenty five Pakistan में नहीं होगी, इंडियन मीडिया का ये कहना है। अभिषेक इंडियन जर्नलिस्ट है, उन्होंने ये शेयर किया था, उसके बाद से सोशल मीडिया पे एकदम से ना भूचाल सा आ गया था। कहते क्या है वो वो कहते हैं कि अगर इंडियन गवर्नमेंट ने अपने स्टांस को चेंज ना किया तो championstrophy twenty twenty five Pakistan में नहीं होगी बल्कि दुबई के अंदर होगी, या फिर हाइब्रिड मॉडल के तहत जिस तरह से एशिया कप हुआ उसी तरीके से पाकिस्तान और दुबई के अंदर हो सकती है championstrophy. ये उनका कहना था। अब मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से तो मैं तो इस चीज से खुश नहीं हूं। मैं तो चाहूंगा कि हंड्रेड एंड टेन परसेंट पाकिस्तान के अंदर ही championstrophy हो। अब भाई होस्टिंग राइट है हमारे पास, जब वर्ल्ड कप खेलने हम चले गए तो फिर इंडिया को भी यहाँ खेलने आना चाहिए, हर मुल्क तो आ चुका हुआ है, अब तो कोई वजह बनती भी नहीं है और आईसीसी को इसमें इन्वॉल्व होना पड़ेगा। अभी तो खैर बात वहां से किसी जर्नलिस्ट ने किया ना, कल को जब बीसीसीआई कुछ बोलेगा तब आईसीसी को बीच में आना चाहिए, पीसीबी को भी बीच में आना चाहिए। इस दफा जो बात आई है वो इंडिया से आई है, ना पीसीबी ने कुछ बोला है ना कोई पाकिस्तानी जर्नलिस्ट है, पाकिस्तानी मीडिया ने कुछ बोला है, ये इंडियन मीडिया से बात आई है और ये क्यों आई है इसके ऊपर डिटेल से बात करेंगे। और क्या पीसीबी एशिया कप वाला काम कर सकता है, हाइब्रिड मॉडल वाला, इस पर भी बात करेंगे। हर हर पॉसिबिलिटी को डिस्कस करेंगे कि championstrophy पूरी पाकिस्तान में होनी चाहिए या हाइब्रिड मॉडल के तहत करवा देनी चाहिए या पूरी की पूरी दुबई में करवा देनी चाहिए, इस पर डिटेल से बात करेंगे। अब्दुल्ला भाई क्या कहना सबसे पहले तो आपका बताया इस पॉइंट ऑफ व्यू पे।
देखिए, मुझे तो आपने बताई है ये न्यूज़, तो मुझे तो बड़ा गुस्सा आ रहा है। आप यकीन करें मैं बड़ा तपा हूँ इस वक्त, और गुस्से वाली बात भी है यार ये हम।